नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल, मैं रिसर्च एनालिस्ट हूँ Stockbox Technologies में और आप सबका स्वागत है आज के Stockbox के Business Standard Analysis वीडियो में। यहाँ पर बिजनेस न्यूज़पेपर्स के कुछ बढ़िया आर्टिकल्स को हम एनालाइज करेंगे। तो आ, कई लोग न्यूज़पेपर्स पढ़ते हैं यूजुअली, बट बिजनेस न्यूज़पेपर्स थोड़े से अलग हैं, थोड़ा समझना डिफिकल्ट होता है, बट सबसे इंपॉर्टेंट मैं ये मानता हूँ कि बिजनेस न्यूज़पेपर्स ही हैं आपके लिए, क्योंकि आपके फाइनेंसेस, लोन्स, एजुकेशन, इसके अलावा जॉब्स, हर चीज़ डिपेंड करता है ओवरऑल इकोनॉमी पे, बिजनेस ग्रोथ पे, आपके इन्वेस्टमेंट्स, रिटायरमेंट सेविंग्स, हर चीज़। तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपको ऐसे टॉपिक्स पसंद हैं। शुरुआत करूंगा मैं सबसे पहले आर्टिकल से। उन लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये जो स्पेसिफिकली देख रहे हैं इन्वेस्टमेंट्स के पर्सपेक्टिव से। बैंक अगर आप देखें तो बहुत बढ़िया रिटर्न दे चुके हैं इंडिया में ओवरऑल इन्वेस्टमेंट्स में पिछले दस सालों में। एंड अभी बैंक्स को लेकर लेकिन थोड़ी ना नेगेटिव रिपोर्ट्स आ रही हैं। क्या नेगेटिव रिपोर्ट्स हैं? आरबीआई की एक रिपोर्ट आई है जिसमें कहा गया है कि bank need to align credit and deposit growth. Credit का मतलब क्या हो गया? जो आप अपना पैसा किसी को उधार देते हो ना, ये आपने उधार दिया तो ये होता है क्रेडिट देना, क्रेडिट। इसके अलावा आपने डिपॉजिट का मतलब क्या होता है? जब आपने पैसा लिया, ठीक है, तो ये होता है डिपॉजिट। तो बैंक में आप पैसा डिपॉजिट करते हैं, बैंक को पैसा दे रहे हैं, आपको बैंक कितना दे रही है? दो तीन परसेंट। और क्रेडिट जब बैंक आपको दे रही है तो आपसे ले रही है दस परसेंट, ग्यारह परसेंट, बारह परसेंट। इसी को हम बोलते हैं ओवरऑल क्रेडिट एंड डिपॉजिट। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हो गया है, आजकल लोग बैंक में पैसा डिपॉजिट कम कर रहे हैं। तो बैंक को पहले दो तीन परसेंट के इस पे पैसा मिल जाता था, हमेशा दो तीन परसेंट देना पड़ता था बैंक को, और अब बैंक इसको लोन पे दे देती थी दस परसेंट, ग्यारह, बारह, पंद्रह परसेंट पे भी देती थी, तो वो लोन कर देती थी बैंक दूसरों को। अब क्या हो रहा है, ये यहाँ पे ड्रॉप आ रहा है। तो जब डिपॉजिट कम होगा तो बैंक पैसा देगी कहाँ से लाके? पैसे नहीं है बैंक के पास, तो कम पड़ रहे हैं पैसे देने के लिए, क्योंकि यहाँ ग्रोथ कम हो गई है डिपॉजिट की। मतलब लोगों ने अचानक से ऐसा क्या चेंज हुआ कि लोगों ने कहा कि नहीं भाई बैंक में पैसा हम नहीं रख रहे, हम डिपॉजिट नहीं करेंगे, हम कहीं और डालेंगे। कई लोगों का मानना है कि स्टॉक मार्केट में पैसा आ रहा है। यस, स्टॉक मार्केट में जिस हिसाब से तेजी है, लगता है कि काफी पैसा अब लोग, आप कह सकते हैं, फ्रीली स्टॉक मार्केट में डाल रहे हैं। काफी ज्यादा रिस्क आप कह सकते हैं एपेटाइट लोगों का इंक्रीज हो चुका है उस परसेप्शन से अगर देखें। अब देखते हैं इस आर्टिकल में क्या लिखा है। यहाँ लिखा है नेट इंटरेस्ट मार्जिन। सबसे पहले ही वर्ड नेट इंटरेस्ट मार्जिन क्या होता है? ये जो आप लोन दे रहे हो बारह परसेंट पे, और मैं जब बैंक में पैसा डाल रहा हूँ मुझे दे रहे हो दो परसेंट, तो दस परसेंट का बीच में आप पैसा खा रहे हो, तो ये होता है नेट इंटरेस्ट मार्जिन। बैंक ऐसे पैसा कमाती है। बैंक को अगर H D F C bank, Infosys और रिलायंस, इन तीनों को आप अगर एनालाइज करने बैठो तो तीनों को बहुत ही अलग तरीके से एनालाइज करना पड़ेगा। बिजनेस मॉडल बिल्कुल अलग है।
तो बैंक का बिजनेस मॉडल बिल्कुल अलग होता है। तो यहाँ पे ओवरऑल रिपोर्ट हाईलाइट कर रहा है कि इम्बैलेंस क्रिएट हो गया है। अब बैलेंस जो है वो गड़बड़ हो चुका है डिपॉजिट ग्रोथ में, जो लोन ग्रोथ से अगर आप इसको कंपेयर करो, और यहाँ पे जो लेटेस्ट ट्रेंड है अगर आप ये देखो तो क्रेडिट ग्रोथ हुआ है 13.7%, मतलब बैंक ने लोन दिया है 13.7% ज्यादा पहले से, और डिपॉजिट ग्रोथ आया है 10.6%, और डिपॉजिट ग्रोथ है पहले से सिर्फ 10% ज्यादा। तो ओवरऑल आप गैप देख सकते हैं कि लोन बड़ी तेजी से दे रहे हो, आप पैसे दे रहे हो बहुत तेजी से, लेकिन आ रहा है कम तेजी से। तो ये बराबर रहना चाहिए, उल्टा और ज्यादा रहे तो और बेटर है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। अब इससे प्रॉब्लम क्या हो सकती है? आरबीआई ने बोला कि बैंक्स को ना अब पैसा कहीं और से उठाना पड़ेगा, क्योंकि लोग सेविंग में तो डाल नहीं रहे हैं, तो पैसा उठाना पड़ेगा सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट से, हाई वैल्यू सेविंग्स अकाउंट से या फिक्स डिपॉजिट से। अब मैं फिक्स डिपॉजिट करूंगा तो मेरे को 7% मिल रहा है इस पे, बैंक इसको 12% पे लेंड करेगी तो बैंक कमाएगी 5%। सेविंग में मुझे 2% मिल रहा है, बैंक इसको 12% पे लेंड करेगी, बैंक को मिलेगा 10%। तो ये जो डिफरेंस है ना 10% और 7%, ये बहुत ही बड़ा डिफरेंस है। तो आप देखो महंगी, महंगा पड़ेगा बैंक को पैसा उठाना। तो पहले वही पैसा सस्ते में मिल रहा था, आप उसे महंगे में दे रहे थे, अब पैसा मिल भी आपको महंगे में रहा है। तो ये ओवरऑल बैंक्स नहीं करना चाहते। तो ये एक रेस हो सकता है बैंक्स के बीच में कि कौन ज्यादा डिपॉजिट्स लेकर आता है, और इसकी वजह से क्या होगा, बैंक्स का प्रॉब्लम यहाँ पे ये होगा कि इसी तरीके से दूसरी जगहों से बैंक्स को पैसा उठाना पड़ेगा, बैंक्स के मार्जिन्स कम आएंगे, आगे हमें स्ट्रेस देखने को मिलेगा बैंक्स के पीएनएल स्टेटमेंट्स पर। ओवरऑल अगर आप देखें तो इसी वक्त एक सिग्निफिकेंट इंक्रीज आया है, मतलब बहुत बड़ा इंक्रीज आया है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट इश्यूएंस में। बैंक सीडी इशू कर रहे हैं जिसमें ये 3.49 ट्रिलियन रुपीस का इशू किया है इन्होंने 9 अगस्त तक, कंपेयर टू 1.89। ये सिर्फ 1.89 था लास्ट ईयर, और इस साल आप देख सकते हो कि 9 अगस्त तक 3.49 ट्रिलियन हो चुका है। तो बैंक्स अब सस्ते दाम पर जिस हिसाब से सेविंग्स से पैसे मिल रहे थे वो नहीं मिल पा रहे हैं बैंक्स को, तो ये थोड़ा सा वरिसम इशू है। अब मैं बात करूंगा ऑटोमोबाइल कंपनीज में बसेस बनाने वाली कंपनीज की। यहाँ पे दो कंपनीज है जो बसेस बनाती हैं, यहाँ पे मैंने मार्क भी किया हुआ है। ओवरऑल अगर आप देखें तो टाटा मोटर्स और इसके अलावा अशोक लेलैंड, ये दो कंपनीज हैं जो बसेस बनाती हैं इस वक्त इंडिया में। और इंडिया में रैपिडली ग्रोथ हो रहा है काफी फुल्ली बिल्ट बसेस यूनिट का। फुल्ली बिल्ट यूनिट जो कंप्लीट बिल्ट यूनिट होती है बसेस की, जिसमें सीट से लेके हर चीज आपको लगी हुई मिलती है, ठीक है, कोई कस्टमाइजेशन नहीं, एक नॉर्मल जो मास प्रोड्यूस हुई बस होती है। और इसका डिमांड बहुत बढ़ रहा है इस वक्त। अगर आप देखें कंपनीज का ये मानना है कि अगले 5 से 6 साल हमारे जो बसेस के डिमांड रहने वाले हैं बहुत ही बढ़िया रहने वाले हैं। करीब आप देखें कोविड नाइन्टीन के बाद से जो शिफ्ट आया ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो अब यहाँ पैसेंजर व्हीकल्स की डिमांड बहुत ही बढ़िया बढ़ चुकी है। एंड इस वक्त अच्छा खासा ऑर्डर बुक बैठा है टाटा एंड अशोक लेलैंड के पास। तो ये कह रहे हैं, हमें लग रहा है कि ये ट्रेंड जो है ये चलता ही रहेगा, कंटिन्यूड रहेगा एंड फुल्ली बिल्ट बसेस जो हैं ये प्रेफर्ड चॉइस बन गया है ट्रांसपोर्टेशन नीड्स के लिए। तो ओवरऑल जो ट्रांसपोर्टेशन नीड्स है इस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो रही है। ऑफकोर्स पब्लिक स्पेस में अगर आप देखेंगे गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर पे रिकॉर्ड पैसा खर्च कर रही है, तो रिकॉर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होगा तो ऑफकोर्स बसेस और ट्रेन और रेलवे सारी चीज़ें इंफ्रास्ट्रक्चर में तो आती हैं, पैसा यहाँ भी आएगा। और कस्टमर्स अब फुल्ली बिल्ट यूनिट खरीद ले, खरीद रहे हैं जो टाटा और अशोक लेलैंड के पास है। एंड यहाँ पे स्पेसिफिक रीजंस बताए गए कि हमारे पास ही क्यों आ रहे हैं लोग। सबसे पहले तो सुपीरियर क्वालिटी, राइड कंफर्ट बढ़िया रहता है कह रहे हैं इनके पास, एस्थेटिक्स है, इंटीरियर पैकेजिंग बढ़िया है और आफ्टर सेल और वारंटी सपोर्ट भी फुल्ली बिल्ट यूनिट बसेस पे ज़्यादा बढ़िया मिलती है। तो आप मुझे बताएँ कि आप में से किसी ने अगर अशोक लेलैंड या फिर टाटा मोटर्स में इन्वेस्ट किया है और आपका क्या रीजन है और क्या आउटलुक है इन दोनों कंपनीज को। शुरुआत करता हूं मैं दूसरे आर्टिकल की, cautious policy needed if food inflation persist. Food inflation को हम डिस्कस करते रहते हैं हमेशा और इसका एक रीजन भी है। फूड इन्फ्लेशन आप कह सकते हैं एक ऐसी चीज़ है जो आरबीआई कंट्रोल नहीं कर पा रही है और इसको लेके फ्रस्ट्रेट लोग इतना हो गए हैं कि इसके बारे में डिबेट्स कर रहे हैं कि भाई इसको इन्फ्लेशन मानते ही नहीं हम, इसको हटाओ, क्योंकि आरबीआई इस इन्फ्लेशन को कैसे कम करेगी। सब्जी के दाम आरबीआई कैसे कंट्रोल कर सकती है, दाल चने के दाम आरबीआई कैसे कंट्रोल कर सकती है, लोगों का ये मानना है। और इसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा पूरा महंगाई का डेटा खराब आ रहा है। आप समझिए, आप पांच सब्जेक्ट में बहुत अच्छा कर रहे हैं, नाइन्टी परसेंट ला रहे हैं, एक सब्जेक्ट में बहुत ही पुअर आप कर रहे हैं, मतलब ऐसा पुअर कर रहे हैं आप कि समझ लीजिए आप फेल हो रहे हैं उसमें, ठीक है, बीस मार्क्स आ रहे हैं, फेल भी बहुत दूर है, मतलब थर्टी थ्री भी नहीं, ट्वेंटी एटीन मार्क्स आ रहे हैं आपके। तो आरबीआई का प्रॉब्लम भी है कि ओवरऑल हमारा जो इन्फ्लेशन का डेटा है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, इसमें बहुत सारी चीज़ों की महंगाई देखते हैं हम, खाने की देखते हैं, फूड की, फ्यूल की देखते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो फूड को अगर आप हटा दो ना, फूड को हटा दो, सब कुछ कंट्रोल में है, महंगाई दर हर जगह कंट्रोल में है आरबीआई का, लेकिन फूड इतना ज़्यादा ऊपर चला जा रहा है जिसकी वजह से हमारा पूरा डेटा जो एवरेज है वो ये खराब कर दे रहा है। और हमें ऐसा लग रहा है कि हमारे जो टारगेट्स हैं फिर अब वो और हमें वेट कराएंगे और काफ़ी एक साल और डिले कर देंगे, तो लोग फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं इससे, राइट। हम चाहते हैं कि हमारे होम लोन सस्ते हो जाएं, आप भी चाहते हो एजुकेशन लोन सस्ते हो जाएं, आपके बाइक लोन सस्ते हो जाएं, कार लोन, लेकिन ये लोन ना, ये फूड प्राइस इन्फ्लेशन जो है, फूड इन्फ्लेशन ये कम नहीं होने दे रहा हमारे, क्योंकि दाल के रेट आप देखो, चने के रेट देखो, या फिर सब्जियों के रेट देखो, टमाटर, प्याज, आलू, कुछ ना कुछ ऐसा होता है जो दो सौ रुपये किलो पहुंच जाता है इनमें से, ठीक है, दो गुना चार गुना बढ़ जाता है यहाँ पे। तो आरबीआई की डेप्यूटी गवर्नर है, उन्होंने ना एक रिपोर्ट निकाली जिसका टाइटल था are are food prices spilling over.
ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी इनका कहना है कि एक ओनली एक्टिव डिसइन्फ्लेशनरी एजेंट है इकोनॉमी में। इस लाइन का मतलब मैं बता देता हूँ, मॉनेटरी पॉलिसी क्या होता है, जो आरबीआई ब्याज दर को घटाती है बढ़ाती है महँगाई को काबू करने के लिए। सिर्फ यही एक एक्टिव एजेंट है। कौन सा एजेंट है? डिसइन्फ्लेशनरी। इन्फ्लेशनरी मतलब महँगाई बढ़ना, कभी हम डिस लगा देते हैं तो उसका उल्टा हो जाता है, तो डिसइन्फ्लेशनरी का मतलब महँगाई को कम करने के लिए सिर्फ एक ही एजेंट है हमारा। कौन सा एजेंट? मॉनेटरी पॉलिसी एजेंट। ठीक है, फूड प्राइस प्रेशर जो है ये परसिस्ट करता है, है अभी भी, और ये स्पिल ओवर कर रहा है। तो बहुत ही कॉशियस मॉनेटरी पॉलिसी अप्रोच की ज़रूरत है इस वक्त। तो ये हमारे लिए तो बहुत बड़ी खुशखबरी नहीं है, क्योंकि जितना कॉशियस मॉनेटरी पॉलिसी अप्रोच रहेगा आरबीआई का, हम एक्सपेक्ट करेंगे कि उतना ही ज़्यादा डिले होगा इंटरेस्ट रेट्स के घटने में। बट ऑफकोर्स ये डेप्यूटी गवर्नर हैं एंड इन्हें बहुत अच्छे से पता है कि ये क्या बोल रहे हैं। तो इनका कहना है कि बहुत ज़रूरी है कि हम फूड प्राइस को बहुत ही क्लोजली और डिलिजेंटली वॉच करें। रिपोर्ट इंडिकेट कर रहा है कि अगर हम जो फूड प्राइस में जो प्राइस के चेंजेस आ रहे हैं, पोर्टिवेशंस आ रहे हैं, अगर इसे ट्रांजिशनरी ट्रीट करेंगे तो प्रॉब्लमेटिक होगा। ये ट्रांजिशनरी नहीं है, मतलब मैं अगर बोलूं कि हाँ ये ट्रांजिशनरी है, मतलब क्या हो गया कि ये एक नॉर्मल कोर्स ऑफ एक्शन है, ये थोड़ा सा बढ़ेगा और घटने के पहले बढ़ता है, अपने आप फिर नीचे आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बोलना गलत होगा, ये अनटेनेबल है, ऐसा करना सही नहीं है। एंड यहाँ पे इनका कहना है कि ओवरऑल हमें बहुत ही कॉशियस रहना पड़ेगा इस चीज को लेके, और मॉनेटरी पॉलिसी भी हम कॉशियस हमें रखना चाहिए। तो ओवरऑल अगर आप देखें पैंडमिक से एंड ये पैंडमिक से 2020 से अगर आप कंपेयर करें ना, अब देखिए ये एक डिस्टर्बिंग डेटा है, 2020 से अगर मैं कंपेयर करूं 2024 तक टोटल कितने महीने होते हैं? 12 इंटू फोर, ठीक है, 48 महीनों में अगर आप कंपेयर करें तो 57% मंथ ऐसे हैं जब महँगाई दर 6% से ज्यादा बढ़ा है फूड इन्फ्लेशन का। तो आप सोच सकते हैं कि कहां पर अभी पहुंच चुका है पिछले 4 सालों में, आधे से ज्यादा महीने ऐसे रहे हैं ओवरऑल जब हमने 6% का या उससे अबव इन्फ्लेशन देखा है, ठीक है। एंड ये बताता है कि किस तरीके से ये ब्रॉड बेस्ड नेचर है फूड इन्फ्लेशन परसिस्टेंस का, और इन ये ये भी हाईलाइट करता है कि कोर इन्फ्लेशन भले ही हिस्टोरिक लो पर आ गया हो, जैसा हम आर्टिकल के शुरुआत में डिस्कस कर रहे थे कि बाकी सारी चीज़ें बिल्कुल लो पर आ चुकी हैं, लेकिन फूड प्रेशर ऐसा है जो अनरिलेंटिंगली परसिस्टेंट है और बिल्कुल रुकने का नाम नहीं ले रहा है। और ओवरऑल अगर आप देखें तो ये इन्फ्लुएंस कर रहा है हमारे लोगों के एक्सपेक्टेशंस को भी और पोटेंशियल स्पिल ओवर को भी। अब मैं बता दूं, हमारी जो ओवरऑल पॉपुलेशन है उसमें कई सारे लोग बिलो पॉवर्टी लाइन भी हैं और फूड इन्फ्लेशन उनके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके पास जितना कम पैसा है आप उतना कम खाएंगे और जितना ज़्यादा पैसा है उतना ज़्यादा खाएंगे, ऐसा है ही नहीं।
राइट। जो ओवरऑल कैलोरीज इनटेक है वो आपको उतना ही लेना है, लेकिन अगर आपकी सैलरी दस हज़ार रुपये है, आप तब भी तीन रोटी तो खाओगे ना या चार रोटी खाओगे, आपका कॉस्ट उतना ही है, लेकिन ओवरऑल परसेंटेज में मान लीजिए पाँच हज़ार खाने का अगर खर्चा है किसी का, एक आदमी का, सिर्फ खाने का मैं बोल रहा हूँ, तो फिफ्टी परसेंट जा रहा है इसके इनकम का। और अगर कोई एक लाख कमा रहा है तो वो भी कितना ज़्यादा खाएगा इससे, राइट। तो उसका लेट्स से टेन परसेंट होगा, अगर वो दस हज़ार का भी खाना खाता है, बेटर क्वालिटी पैकेज ले लेता है, तो क्या होगा, दस परसेंट स्पेंड करेगा अपने इनकम का। तो एक आदमी पचास परसेंट या अस्सी परसेंट तक भी स्पेंड कर रहा है, जो इस हिसाब से सैलरीज हैं इस टाइम पे एवरेज पर कैपिटा इनकम है, तो ये बहुत ही प्रॉब्लमेटिक इशू है और बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है हमें इस सारे इवेंट्स पे। तो कई लोगों का तो ये मानना है कि भाई फूड को हटा दो इन्फ्लेशन के डेटा से, क्योंकि ये ब्याज दर से इसको कोई फर्क नहीं पड़ता, ओवरऑल ये सप्लाई का इशू है, डिमांड की वजह से टमाटर महँगे नहीं हो रहे, सप्लाई की वजह से महँगे हो रहे हैं, सप्लाई कम है। लेकिन आरबीआई के जो हमारे एक्सपर्ट्स हैं उनका इससे कुछ अलग ओपिनियन है। 62% of BSE 500 company logs negative earnings in Q1. Yes, बासठ परसेंट बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 500 जो इंडेक्स है इसकी कंपनीज हैं वो नेगेटिव अर्निंग्स लॉग की है, कर चुकी है इस वक्त क्वार्टर वन में। तो ये बहुत ही डिस्टर्बिंग डेटा है, क्योंकि जिस हिसाब से मार्केट में रैली है इस वक्त, जो लोग अंधा पैसा लगा रहे हैं, कंपनीज ऐसे पैसा, ऐसे पैसे रिटर्न दे रही है, मतलब दस परसेंट तो आ जाना कुछ है ही नहीं आजकल, ऐसा हो गया है, दो तीन दिन में आ जा रहा है। तो प्रॉब्लम यह है कि इनमें से बासठ परसेंट कंपनीज ऐसी हैं बीएसई फाइव हंड्रेड में जिनको प्रॉफिट हुआ ही नहीं है, इस बार नेगेटिव अर्निंग्स है। तो प्रॉफिट बूम हमें जो देखने को मिला कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के बाद, यहाँ पे पैरेलल्स ड्रॉ कर दिए हैं इन्होंने, स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हमें देखने को मिला। Even doctor dot com bubble के बाद भी दो हज़ार ईस्वी में जो डॉट कॉम बबल हुआ था, मार्केट क्रैश हुआ था, उसके बाद भी अर्निंग्स ग्रोथ बहुत बढ़िया रही थी, ठीक है। तो ओवरऑल परफॉर्मेंस भी अर्निंग्स ग्रोथ की वजह से थी। लेकिन एक रिसेंट नोट आया है एमके ग्लोबल फाइनेंशियल सर्विसेज द्वारा, जहां पे बताया गया कि शार्प इंक्रीज आ गया है नेगेटिव अर्निंग सरप्राइजेस में। यस, अगर आप प्रपोर्शन देखें उन कंपनीज का जो बीएसई 500 में है, टॉप 500 कंपनीज जो नेगेटिव अर्निंग्स दे रही है, वो पहले छियालीस परसेंट थी और अब बढ़ के बासठ परसेंट हो गई है। तो बहुत फिफ्टी परसेंट इंक्रीमेंट हो गया है उन कंपनीज में जो नेगेटिव अर्निंग्स दे रही है। तो काफी डिस्टर्बिंग डेटा है, क्योंकि इनके शेयर प्राइस अगर आप देखेंगे तो ये डबल ट्रिपल चार गुना होते जा रहे हैं, लेकिन इनकी परफॉर्मेंस जो है और प्रॉफिट है ये कट होते जा रही है यहाँ पे। तो अगर आप देखें नुवामा ने कट किया है twenty five, F Y twenty five का earnings growth estimate Nifty fifty companies के लिए बाई टू परसेंट, जहां पे साइक्लिकल की बात की गई है जैसे ऑटोज, इंडस्ट्रियल्स, और फॉरकास्ट रखा गया है डिफेंसिव के लिए जैसे कि आईटी और एफएमसीजी के लिए वो अनचेंज है कि आईटी एफएमसीजी अच्छा करेगा, जैसा था वैसा करेगा, ये नहीं कि बहुत अच्छा करेगा, बस जो एक्सपेक्टेशंस थी उसके हिसाब से। सिटी बैंक ने कहा है कि जो हेडलाइन निफ्टी ग्रोथ है उसका एस्टिमेट्स इनके हिसाब से तो अनचेंज है, चेंज करने की जरूरत नहीं है। वो कह रहे हैं कि stronger than average earnings growth रहेगी मटेरियल, इंडस्ट्रियल और हेल्थ केयर इंडस्ट्री से, और मॉडरेशन आएगा ऑटो कंपनीज में। तो ऑटो कंपनीज को लेके सारे ब्रोकर्स कह रहे हैं कि नहीं भाई हमें तो कुछ खास नहीं लग रहा। जेपी मॉर्गन ने भी रिवाइज कर दिया अपना आउटलुक, डाउनग्रेड किया इन्होंने स्टॉक्स को ऑटोमोबाइल सेक्टर के और अपग्रेड किया है कंज्यूमर स्टेपल्स को। तो कहा है कि लैक लेस्टर परफॉर्मेंस रहा है। लैक लेस्टर मतलब क्या है, कुछ ज्यादा तड़कता भड़कता कुछ रहा नहीं है, ठीक है, वो स्पार्क देखने को नहीं मिला ओवरऑल परफॉर्मेंस में। तो ये रिपोर्ट है बीएसई के 500 कंपनीज के बारे में। आते हैं एक editorial आर्टिकल भी डिस्कस करते हैं यहाँ पर, लेवरेजिंग एग्रीटेक। एग्रीटेक मतलब एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी। एग्रीकल्चर में किस तरीके से हम टेक्नोलॉजी को लेवरेज कर सकते हैं, किस तरीके से हम अडाप्ट कर, अडाप्टेशन कर सकते हैं एग्रीकल्चर में टेक्नोलॉजी का, इसकी बात होगी इसमें। तो फार्म की प्रोडक्टिविटी अगर हमें बढ़ानी है, ओवरऑल प्रोडक्टिविटी में इंडिया बहुत पीछे है अगर आप देखेंगे, एक स्क्वायर फुट अगर एक आदमी यूएस में लेट्स से फार्मिंग करता है तो कई गुना प्रोड्यूस करता है उस आदमी से जो इंडिया में जो सेम स्क्वायर फीट पे काम कर रहा है, फार्मिंग कर रहा है। तो गवर्नमेंट चाहती है कि हमें एरिया नहीं बढ़ाना है फार्मिंग का, हमें तो प्रोडक्टिविटी से आ, मतलब है इस वक्त। तो दो इंपॉर्टेंट मेजर अनाउंस किए गए टेक्नोलॉजी अडॉप्शन को सपोर्ट करने के लिए इंडियन एग्रीकल्चर में। सबसे पहले तो कृषि डिसीजन सपोर्ट सिस्टम और नेशनल पेस्ट सर्वेलेंस सिस्टम। तो जो सबसे पहले वाला है ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है जो लेवरेज करेगा जियो स्पेशल डेटा को, ठीक है, एंड सैटेलाइट इमेजरी को, ताकि कन्वे करे रियल टाइम इंफॉर्मेशन और crop condition, weather pattern, water resources, soil health, farmers को ये सारी चीजें कम्युनिकेट करेगा। तो देखिए फार्मिंग बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीजें हैं और बहुत ही टफ बिजनेस है। अगर आप आज कोई भी बिजनेस करने निकलो और अगर फार्मिंग का बिजनेस आप देखो तो बहुत ही ज्यादा टफ होता है और यील्ड उसके बाद उसमें कुछ भी नहीं मिलता। अगर पैसे कमाने की बात करें तो ज्यादा पैसे नहीं बचते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर कोई ऐसा बिजनेस है जिसमें 90% लोग आप देख सकते हैं कि किस level of per capita income पे है, तो आपको समझ में आएगा कि कोई लुक्रेटिव बिजनेस नहीं है, ठीक है। बट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज्यादा हमारी पॉपुलेशन को ओवरऑल फेड रखने के लिए। तो ये वार्न करेगा इन्हें पोटेंशियल डिजास्टर्स के बारे में, क्रॉप कंडीशन के बारे में इंफॉर्मेशन देगा, वेदर पैटर्न बताएगा, वाटर रिसोर्सेज, सॉइल की हेल्थ बताएगा फार्मर्स को, ठीक है, और pest attacks, extreme weather events, ये सारी चीज़ों को प्रेडिक्ट करने में, एस्टिमेट करने में मदद करेगा, क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट में मदद करेगा, इन्फॉर्म करेगा गवर्नमेंट को यूनिक नीड्स के बारे में हर एक फार्म पार्सल यूनिट के। तो ये जो लैटर है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड सिस्टम है। तो देखिए एआई अब हम एग्रीकल्चर में भी ला रहे हैं।
जो पेस्ट मैनेजमेंट में हेल्प करेगा, ठीक है, क्योंकि पेस्ट से काफ़ी नुकसान होता है हमारे फार्मर्स को और ये बेनिफिट कर सकता है करीब 140 मिलियन फार्मर्स को जो फोटोज लेकर के इन्फेस्टेड क्रॉप्स करके और पेस्ट के अपलोड करेंगे यूजिंग दी एनपीएसएस प्लेटफॉर्म, और ये हेल्प करेगा एड्रेस करने में problem of excessive pesticide use, क्योंकि ये भी बहुत बड़ी परेशानी है कि हमारे खाने में एक्सेसिव पेस्टिसाइड यूज होते हैं और यहाँ पे इसका अफेक्ट कई बार लोगों के हेल्थ पे भी लोग कहते हैं कि है, क्योंकि हम जो सब्जियाँ खा रहे हैं, जो चीज़ें खा रहे हैं, उन्हें अगर हम ढंग से धो के ना खाएँ तो वो पेस्टिसाइड और सारे केमिकल्स वो हम इनहेल भी कर सकते हैं, हमारी बॉडी में भी वो आ सकता है, which is very harmful to us and it's cost effective भी नहीं है अगर आप इतना ज़्यादा पेस्टिसाइड यूज़ कर रहे हो जिसकी ज़रूरत नहीं है तो। तो in the wake of climate change और pressing need for sustainable agricultural practices, artificial intelligence based solution, solutions and geospatial technology India के एग्रीकल्चरल लैंडस्केप को चेंज कर सकते हैं। अब सुनने में और पढ़ने में तो मुझे बहुत ज़्यादा एडवांस लग रहा है, मतलब एआई मैं नॉर्मली नहीं देख रहा हूँ यूज़ होते हुए इंडस्ट्रीज में और कंपनीज में, अचानक से एग्रीकल्चर में एआई आ जाना, तो यहाँ पे बहुत स्पेसिफिक मुझे लगता है this is kind of something जो जिसमें वक्त लग सकता है। अब क्या ये प्रैक्टिकली ये चीज़ें हो रही हैं इस वक्त, इसमें बहुत ट्रेनिंग की ज़रूरत है और बहुत इन्वेस्टमेंट, इसमें इन्वेस्टमेंट की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि किसानों को कौन बताएगा कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं कि आपको स्मार्टफोन से फोटो खींचना है, भेजना है तो ये होगा। ये सारे जो एजुकेशन में है काफ़ी पैसा खर्च करना होगा and it won't be easy. अगर आप ऑगमेंट करते हैं इन्वेस्टमेंट को in agricultural research using technology, तो इंडिया एक बेटर पोजीशन में होगा to prepare its agricultural sector and to adapt to mitigate the impact of climate change viability. तो क्लाइमेट वायबिलिटी है, ठीक है, और हम एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को इंक्रीज करना चाहते हैं बिना क्लाइमेट को चेंज किए या फिर क्लाइमेट को एडवर्सली अफेक्ट किए। मैं ये बोलूँगा एनवायरनमेंट को, आ, को बिना निगेटिव इम्पैक्ट के एनवायरनमेंट पे हम लोग फार्मिंग करना चाहते हैं और हमारी कंट्री के प्रोडक्शन को बढ़ाना चाहते हैं, even in terms of quality and quantity. तो यहाँ अगर हम सैटेलाइट इमेजरी यूज करेंगे, remote sensing based solutions use करें, यूज करेंगे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूज करेंगे एग्रीकल्चर में, तो जो हमारे चैलेंजेस है ओवरऑल जो हमारे किसान फेस कर रहे हैं, हम वो सारे चैलेंजेस को ईजी कर पाएँगे हमारे, आप कह सकते हैं स्टेक होल्डर्स के लिए, और इसका जो फायदा है हमें भी मिलेगा। आप देखते हैं कि कई सारे मौसम ऐसे जाते हैं जहाँ पे हमारे प्याज टमाटर के दाम जो हम डिस्कस कर रहे थे चार चार गुना हो जाते हैं, पाँच पाँच गुना हो जाते हैं। तो ये जो अचानक से सप्लाई शॉक आता है ना, ऑफकोर्स हम इसे प्रिडिक्ट कर पाएँगे अगर हम एआई टूल्स और डेटा यूज करेंगे तो, बट ये कैसे करेंगे मुझे लगता है इसके बारे में भी बात होनी चाहिए कि अचानक से क्या ऐसा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेवलप हो चुका है जो ये सारी चीज़ें करेगा, क्या ये इतना एडवांस है। तो ओवरऑल डिजिटल एडवांसमेंट को सपोर्ट करने के लिए एग्रीकल्चर में India digital ecosystem of agriculture idea, ये तो आरा, आराम से याद रहने वाला एक्रोनिम है आइडिया। आइडिया फ्रेमवर्क एस्पाउस करता है कि आप इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज को अडॉप्ट करो सेक्टर में, जैसे कि रोबोटिक्स, ड्रोन्स, डेटा एनालिटिक्स, ठीक है। एंड पीडब्ल्यूसी ने ये स्टडी किया और शो किया कि पोटेंशियल है ड्रोन पावर्ड सोल्यूशन का एग्रीकल्चर में, इंडियन एग्रीकल्चर में, जिसमें 32 बिलियन डॉलर की वैल्यूएशन है। और एग्रीकल्चरल ड्रोन यूसेज इंडिया में इंक्रीज करेगा करीब 38.5% की सीएजीआर से और 121 मिलियन डॉलर का ये वैल्यूएशन अचीव कर लेगा बाई 2030। तो ओवरऑल अगर आप बात करें, यहाँ पे टेक्नोलॉजी की बात हो रही है, बट मुझे लगता है वी नीड मोर इन्फॉर्मेशन कि हाँ हम ये करने वाले हैं, ये करने वाले हैं, ये करने वाले हैं, रादर देन मैं कहूँगा कि हमें ये जानना है कि हम ये कैसे करने वाले हैं, हम किस स्टेज पर हैं इस चीज़ में, ये जानना भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड इसके बारे में आई थिंक हम और कोई रिसर्च, अ, ज़रूर कोट करने की कोशिश करेंगे एंड इस पर हम स्पेसिफिकली एक अलग वीडियो बना सकते हैं। मुझे नहीं लगता कि, अ, इसमें प्रॉब्लम होनी चाहिए। अब आते हैं दूसरे EDITORIAL पे। यहाँ बात कर रहे हैं सॉफ्ट इन्फ्लेशन की। Soft inflation is not transitory. तो इन्फ्लेशन के बारे में आज हम दूसरा आर्टिकल जान रहे हैं। इंडिया का जो सीपीआई है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स इन्फ्लेशन, ये ड्रॉप हो चुका है टू 59 मंथ लो, मतलब मैं कहूँगा करीब 5 साल के लो पर है। 3.5% आया है ये, ठीक है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जुलाई में। लेकिन इससे कोई सेलिब्रेशन की बात नहीं हुई, कोई किसी ने सेलिब्रेशन नहीं किया कि भाई महँगाई दर 5 साल के सबसे लोएस्ट पॉइंट पे है। और रीजन ये है कि जो ड्रॉप आया इन्फ्लेशन में, ये बेस इफेक्ट की वजह से आया है। जो रिस्क है ना हमारे फूड इन्फ्लेशन के, अभी भी अपसाइड के हैं, तो मॉनेटरी पॉलिसी अभी भी कॉशियस ही रहेगी एंड इनको अपना गार्ड बिल्कुल भी डाउन नहीं करना चाहिए, क्योंकि ग्रोथ स्ट्रांग है एंड ज़रूरी है कि हम क्रेडिट ग्रोथ को भी कम करें इस वक्त, ठीक है, क्योंकि, अ, क्रेडिट डिपॉजिट ग्रोथ जो है यहाँ पे भी गैप काफ़ी बढ़ गया है, जिसके बारे में हमने, हमने अभी डिस्कस किया। तो दो आर्टिकल के जो, जो अब हमने ऊपर के डिस्कस किए हैं, अगर आपको वो समझ में आए तो आपको ये और बढ़िया तरीके से समझ में आएगा। तो सबसे पहला टाइटल है this is not just a base effect. अभी मैं कुछ दिन पहले बेस इफेक्ट की बात कर रहा था कि मान लीजिए मैं किसी सामान को 100 रुपए से 200 का कर दूं, 100% इन्फ्लेशन हो गया भाई, और अचानक से 200 रुपए से ये सिर्फ दो, दो सौ दो रुपए ही बढ़ा अगले एक महीने, तो यहाँ पे सिर्फ 2% इन्फ्लेशन है, 1% इन्फ्लेशन है। तो अब क्या होगा, मैं अब इसे क्या करूँगा, या सेलिब्रेट करूँगा कि सिर्फ 100% से 1% पे ले आया, मैंने तो कमाल कर दिया। जबकि पहले मैं इन्फ्लेशन को मेजर कर रहा था किस पे, 100 रुपए पे, अब मैं मेजर कर रहा हूँ 200 पे, तो बेस चेंज कर दिया मैंने, तो 202 भी कितना है, 1% है। ऐसे कम से कम भी कितना रहता, 2 भी बढ़ता तो 2% रहता है इसका, राइट। यहाँ पे भी 100% का डिफरेंस आ रहा है। तो यही हुआ है हमारे इन्फ्लेशन के साथ। तो this is not just base effect, इनका सबसे पहला टाइटल ये है, बेस इफेक्ट ने रोल प्ले किया है, लेकिन ये तो वेल नोन था।
जो डाउनसाइड सरप्राइज आया जुलाई सीपीआई में, ये बता रहा है कि वीकर देन एक्सपेक्टेड मोमेंटम है। जुलाई में अपवर्ड हमें रिवीजन देखने को मिला मोबाइल टैरिफ्स में। यस, मोबाइल रिचार्ज के दाम बढ़े हैं हमारे, और सिक्वेंशियल मोमेंटम जो था कोर इन्फ्लेशन का वो स्टिल जून वाले ही पेस से बढ़ा है। इसका मतलब दूसरे कोर कैटेगरीज में भी इन्फ्लेशन बहुत ही कम रहा है, जबकि हमारे मोबाइल रिचार्ज के दाम बढ़े, स्टिल हमें कोर इन्फ्लेशन बढ़ता हुआ नजर नहीं आया। Food inflation is not a big risk. Food prices volatile हैं और प्रिडिक्ट करना तो भाई भगवान ही कर सकते हैं, लेकिन जो हाई फ्रिक्वेंसी डेटा है वो दिखा रहा है कि प्राइसेस अब कम हो रहे हैं और बहुत ही जल्द नीचे आ सकते हैं। अगर 50% ऑफ फूड इन्फ्लेशन अगर आप देखें लेड बाय वेजिटेबल्स, ये शॉर्टर प्राइस साइकिल रहता है वेजिटेबल्स का। जब फ्रेश अराइवल आ जाते हैं वेजिटेबल्स के तो दाम बिल्कुल नीचे आ जाते हैं। जैसे राइट, अब सर्दियाँ आएंगी तो मटर अभी आपको शायद सौ रुपये किलो मिल रहा हो, आपको दस रुपये और पंद्रह बीस रुपये भी मिलना शुरू हो जाएगा कई सारे एरियाज में। तो पल्सेस जो हैं वो फॉलो करते हैं कॉबवेब साइकिल, जहां पे हायर प्राइस इंसेंटिवाइज करता है कि आप ज्यादा एग्रीकल्चर में, अ, पार्टिसिपेट करो फॉर पल्सेस, जिसकी वजह से आउटपुट बढ़ता है और प्राइसेस फिर अचानक से कम हो जाते हैं पल्सेस के। तो दाल से लेके जितनी भी चीज़ें हैं इनमें ये कैरेक्टरिस्टिक है इनकी कि इनके दाम जैसे ही बढ़ते हैं ना, लोग इन पे फोकस करने लगते हैं कि भाई हम यही उगाएंगे, इसमें बढ़िया रेट मिल रहा है। और जब वो ये करते हैं तो तब तक प्रोडक्शन बढ़ जाता है और इसके रेट गिर जाते हैं ओवरऑल। तो इसके बारे में भी टेंशन लेने की बात नहीं है, राइटर का ये कहना है। तो इनका ये मानना है कि ये सोचते हैं कि इन्फ्लेशन जो है इट इज ऑन ट्रैक कि ये अंडरशूट करे आरबीआई के फोकस को 4.4% के for the second quarter of financial year and by at least 0.5 percentage point by 2024-25। Second round effects are unlikely. Latest data दिखा रहा है कि अगर 0.22 पीपी राइज होगा in one year ahead of household inflation expectations, but that is still down 1.2 from the 2022 peak. जो नॉमिनल रूरल वेज ग्रोथ है it is subdued at less than 6% year on year and corporate result show a moderation in salaries and wage growth. तो ओवरऑल यहाँ पे बात हो रही है परचेजिंग पावर की। तो इसमें देखिए अगर आप, अ, लोगों की परचेजिंग पावर देखेंगे तो जो रूरल वेज ग्रोथ है, जो आप कह सकते हैं रूरल एरियाज में इंडिया के वेज ग्रोथ है ये 6% से भी कम है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और इंडिया में भी सैलरी इस साल ज़्यादा नहीं बढ़ी है, अ, लिस्टेड कंपनीज में मॉडरेट हुई है, ठीक है। तो ओवरऑल हमें देखने को मिलेगा कि दोनों जगह पे ही लोगों की परचेजिंग पावर ज़्यादा नहीं बढ़ने वाली, इसका मतलब मार्केट में पैसे का सप्लाई ज़्यादा नहीं बढ़ने वाला है, और पैसे का सप्लाई कम करना ही आरबीआई का काम है, क्योंकि पैसे का सप्लाई कम नहीं होगा तो ब्याज दर को कम नहीं कर सकते, अगर कम कर दिया तो बहुत ज़्यादा महंगाई हो जाएगी, ठीक है। कोर इन्फ्लेशन रिमेन बेनाइन, ये तो हमने पढ़ ही लिया है कि कोर इन्फ्लेशन अभी ऊपर ही पड़ा कि three, uh, three point three percent आया है from three point one percent and बिल्कुल एक्सपेक्टेशंस के पास ही चल रहा है ये। Geopolitical risk and oil prices, oil prices तो देखिए एस्टिमेट्स तो ये है कि इस साल बिल्कुल नीचे रहने वाला है ऑयल के दाम, लेकिन जो वेस्ट एशिया कॉन्फ्लिक्ट है ना और जियोपॉलिटिकल टेंशन है, इसकी वजह से आप कुछ नहीं बोल सकते हो, ठीक है, कि क्या होगा क्या नहीं होगा। ऑयल प्राइस कभी भी चेंज हो जाता है, और चाइना में जो डोमेस्टिक डिमांड है वो भी बहुत ही वीक है ऑयल के लिए, तो डिमांड बढ़ेगा तब तो प्राइस बढ़ेगा, यहाँ डिमांड ही नहीं आ रहा तो प्राइस अभी तो फिलहाल बढ़ने की आशा नहीं है। इन्फ्लेशन की बात करें, अलाइंड है चार परसेंट पे। वेजिटेबल्स को एक्सक्लूड कर देते हैं आप, सब्जियों को एक्सक्लूड कर दीजिए, सब्जियां तो बहुत महंगी है, तो वॉलेटाइल जो सबसे वॉलेटाइल कंपोनेंट है, मैं कहूँगा सबसे महंगा नहीं, सबसे वॉलेटाइल है, सबसे ज़्यादा ऊपर नीचे सब्जियों के दाम होते हैं। इन्फ्लेशन साढ़े थ्री पॉइंट थ्री परसेंट बढ़ा year on year and low रहा है, जो चार परसेंट का टारगेट है उसके अंडर ही है। तो ओवरऑल सप्लाई शॉक हमें देखने को मिले 2023 से लेके अभी तक, लेकिन सेकेंड राउंड इफेक्ट्स अभी मटेरियलाइज नहीं हुए हैं। नॉमिनल रूरल और अर्बन वेज ग्रोथ हमने अभी पढ़ा छः साढ़े छः परसेंट से कमी है, तो लोगों के पास कोई ज़्यादा पैसा आया नहीं है, तो ऐसा नहीं है कि महंगाई दर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी या कंजम्पशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। हेडलाइन वर्सेस कोर का आर्ग्यूमेंट यहाँ चल रहा है। आरबीआई शुड रिमेन स्टेडफास्ट, जो उसका करंट फ्रेमवर्क है उसके साथ, लेकिन जो स्पाइक आ रहा है कुछ फूड आइटम्स में, ये कोई ट्रिगर नहीं है हाइक के लिए, ठीक है। जो करेक्शन है कुछ वॉलेटाइल फूड आइटम्स में, ये भी कोई अप्रोप्रिएट ट्रिगर नहीं है कि हाँ ठीक है ये खाने के दाम अब सस्ते हुए हैं सब्जियों के तो मैं रेट कट कर देता हूँ, नहीं, ये भी बहुत जल्दीबाजी होगा। तो डिबेट हो रहा है हेडलाइन वर्सेस कोर के बारे में, तो कोर बेसिकली डिफरेंस यही है, फूड इन्फ्लेशन की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है ना। हेडलाइन वर्सेस कोर आपको लग रहा होगा ये क्या टेक्निकल टर्म्स मैं यूज कर रहा हूँ, बट हेडलाइन इन्फ्लेशन में सब कुछ इंक्लूडेड होता है, आप समझ लीजिए, और कोर इन्फ्लेशन में ना फूड नहीं होता, तो फूड ही सबको परेशान कर रहा है, ये बहुत वॉलेटाइल है। अगर कोर इन्फ्लेशन को देखा और इसको मेजर किया होता तो अब तक तो ब्याज दर कट चुके होते। Policy rates don't need to stay high, ठीक है, तो सस्टेन लो अंडरलाइंग इन्फ्लेशन है, सॉफ्टर ग्रोथ है, तो यहाँ पॉलिसी रेट जो है फॉरवर्ड लुकिंग होना चाहिए, यहाँ पे हमारे रेट्स को बढ़ाने की तो कोई जरूरत है ही नहीं और ये इसमें कोई दो राय भी नहीं। फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आर्ग्यूमेंट्स, हम बिलीव करते हैं कि इंडिया को टिनबर्गन रूल फॉलो करना चाहिए, जहां पे एक टूल होना चाहिए for each target. Policy rate है प्राइस स्टेबिलिटी के लिए, मैक्रो प्रूडेंशियल टूल्स है फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए, मतलब हर एक टूल होना चाहिए एक टारगेट के लिए। टिनबर्गन रूल ये कहता है। तो पॉलिसी रेट से हम लोग प्राइस को स्टेबल कर रहे हैं, मैक्रो रूल प्रूडेंशियल रूल जो हम बजट बना रहे हैं अपना कि कितना खर्च करना है, कितना इन्वेस्ट करना है इस बार, कितने पैसे छापने हैं, तो ये सारी चीजें टूल यूज होनी चाहिए फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए। तो यहाँ पे ये पॉकेट जो है हमारे कंज्यूमर लेंडिंग के, ये अगर होल्ड अप करते रहेंगे तो हायर रिस्क वेटिंग भी अनाउंस होनी चाहिए। तो देखिए हायर रिस्क वेटिंग वगैरह इसमें मैं नहीं घुसूंगा, ये समझाने में मुझे टाइम लगेगा। बैंक से रिलेटेड मैं पहले भी समझा चुका हूँ कि जैसे क्रेडिट कार्ड में बैंक आपको क्या दे रहा है, लेट्स से एक लाख का लिमिट दे रहा है, तो क्रेडिट कार्ड में अगर आपने एक लाख नहीं दिया बैंक को तो क्या है, इसके अगेंस्ट आपकी प्रॉपर्टी थोड़ी असाइन है, आपकी जमीन के पैसे थोड़ी कागजात आपने बैंक को थोड़ी दिए हैं, बैंक आपसे रिकवर नहीं कर पाएगा, ये ये पूरा बैड डेट हो जाएगा। तो यहाँ हंड्रेड परसेंट रिस्क है कि ये पैसा ना है, राइट। तो मैं अगर लोन दे रहा हूँ किसी को तो मैं एक प्रोबेबिलिटी बनाऊंगा ना कि ये क्या चांस है कि इसमें से पैसे वापस ना आए। तो एक लोन जो किसी ने जमीन दे के लिया है मुझे और एक जो क्रेडिट कार्ड पे दिया है मैंने, दोनों को मैं बराबर रिस्क मान सकता हूँ? नहीं। अगर आपके घर के कागजात मेरे पास हैं तो ये मैं कम रिस्क मानूंगा, लेट्स से वन परसेंट मानूंगा इसमें प्रोबेबिलिटी। लेकिन अगर आपका कुछ भी नहीं है मेरे पास और मैंने आपको पैसा दिया हुआ है ऐसे ही, तो यहाँ पे मैं मानूंगा लेट्स से फोर्टी परसेंट, ये रिस्क ही ज़्यादा है। तो बैंक्स की इसी की बात हो रही है कि बैंक्स को जो रिस्क वेटेज है ये ज़्यादा बढ़ाना पड़ सकता है, घटाना पड़ you know या घटाया जाए, बढ़ाया जाए on the basis of this इसी की बात हो रही है। और अगर बैलेंस ऑफ़ रिस्क की बात करें ग्रोथ और इन्फ्लेशन में तो शिफ्ट हो रहा है। इन्फ्लेशन का जो रिस्क है, ये ओवर स्टेटेड है, ठीक है? इन्फ्लेशन रिस्क को लोग ओवर एस्टिमेट कर रहे हैं इस वक्त और जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो लॉन्ग लैग से काम करती है। मतलब आज अगर आरबीआई का इन्फ्लेशन रेट घटाती है ना तो इसका इफ़ेक्ट आज नहीं देखने को मिलता है, ठीक है? स्टॉक मार्केट तो में तो ऐसे ही लगता है लोगों को बस आज इंटरेस्ट रेट घटा तो आज सब सारे शेयर डबल हो जाने चाहिए, हो जाने चाहिए। काफ़ी टाइम लगता है, ठीक है? पूरे बड़े स्केल पे ये काम हो रहा है। आप देखिए इंडिया पूरा यहाँ से अफेक्ट होगा। 140 करोड़ लोगों की बात है ये, इंडस्ट्रीज़ की बात है पूरे। तो ऐसा नहीं होता कि आरबीआई कुछ आज करे और आज के आज इसका अफेक्ट देखने को मिल जाए, तो यहाँ एक लाग ज़रूर रहेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर इसे लाइक कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।